हेलो फ्रेंच यह आद ग्रेट यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि यह ब्लूटूथ पैनल को आप बारशर 30 IC कीट में कैसे लगाएंगे और दोस्तों मैं इसके रेट और इसमें से क्या-क्या मिलता है वो भी मैं बताऊंगा और इसके functions जो है किस प्रकार से यह काम करेगा इसमें क्या-क्या use कर सकते हैं हम लोग मैं वो भी बताऊंगा तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से request करता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल में नए है तो please subscribe करें और दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले देख लेते हैं कि इस पैनल में हमें क्या-क्या मिलता है दोस्तों इसका rate जो है 170 रुपिया लगा मुझे इसको ठीक है तो मैं देखता हूँ कि इसके अंदर क्या-क्या है या remote है इसके साथ मिलेगा ठीक है तो यह ब्लूटूथ पैनल मेरा है ठीक है और पीछे इसका इसतरह से और इसमें दोस्तों एक remote मिल जाता है और दो वायर मिलेगा करनेक्स करने के लिए ठीक है यह जो है दोस्तों इसका मैं connection अब मैं बताता हूं सबसे पहले इसका remote यह जो है इसके remote में जो दोस्तों बैटरी से पहले से लगा हुआ है और इसको यहाँ पर यह जो है दोस्तों इसको remove कर लेना है जो कि battery connection को रोकता है इसको remove कर लेने के बाद remote काम करेगा उसके बा ये दो connection का है दोस्तों ये और एक तो इसका connection देखिए ये जो wire है यहाँ पर इसके पीछे side लिखा हुआ है दोस्तों ये 5 volt plus है और ये ground wire है तो ये कुछ इस तरह से connect होगा ठीक है इस तरह से connect हुआ तो 5 volt इधर वाला है तो 5 volt ये wire तो इस wire में से 5 volt ये हो जाएगा मेरा positive ठीक कभी भी इसका connection करने में आप opposite ना लगा ये जो है खराब हो सकता है या पैनल तो चलिए अब kit में आप लोग को wiring करने में बताता हूं सबसे पहले इसका जो बैटरी का connection है मैं 5 volt से चलाऊंगा इसको ठीक है तो 5 volt में charger से लिया हूं charger ठीक है तो charger को मैं आपे soling कर लेता हूं इसका positive में और इसका जो negative है ये दोस्तों अगर आप 5 volt से जएदा अगर आप AC करेंट से चलाते हैं 12 volt AC करेंट से चलाते हैं तो यहां पे आप transistor 78.05 का transistor लगा करके आप 5 volt में convert कर ले उसके बाद से इस पैनल में 5 volt ही दे 5 volt से जएदा देंगे तो यहां खराब हो सकता है ठीक तो आप इसमें 5 volt ही दे अगर आपको इसका conversion 5 volt 12 volt से 5 volt में conversion नहीं आता है तो आपको मैं i button में दे दूगा link आप वहां से देख सकते हैं तो दोस्तों यहां पे यह 5 volt में यहां पे मैं दे दिया हूँ उसके बाद से देखिए यहां पे sound भी आ रही है तो दोस्तों इसका positive wire जो है 5 volt प्लस यह हो जाएगा यह ठीक है तो कभी इसका connection आप wrong side से मत करें ठीक है तो plus volt यहां पे plus wire connect कर दिया हूँ मैं और यह जो minus वाला wire है minus wire भी यहीं पे connect कर देता हूँ इसका connection हो गया दोस्तों ठीक है अब इसमें लाइन आ गया होगा दिखिए अब इसका जो है यह 3 यह 3 यह 3 वायर को connection करते हैं यह 3 वायर धोस्तों आप इस इस पैनल को आप double channel में भी लगा सकते हैं और single channel में भी लगा सकते हैं तो यह यहाँ पर connect हो गया और यहाँ पर दोस्तों देखेंगे आप तो लिखा हुआ है D A C R ठीक है यह जो है right का है सबसे उस side wire जो है right side का है उसके इधर बीच वाला जो है ground है और इधर वाला जो है left है तो मैं सबसे पहले ground वाले wire को connect करता हूं, ground wire जो है, beach वाला है तो beach wire को मैं ground से connect करता हूं झाहिए तो इसको ground से connect कर लेता हूं मैं यह ground से connect हो गिया और अगर आप single channel में लगा रहा है दोस्तों तो left right आप dोनों wire में से किसी एक में लगा सकते हैं, left में या right में ठीक है तो इस wire को यह जो potential meter आप देख रहे हैं इसके पहले वाले pin में connect करना होगा पहले वाले pin जो है दोस्तो audio in का होता है आप यहां से connect कर दें audio in आप left right यह दोनों में से कोई एक में कर दें ठीक है तो यहां पर आप fully work करेगा यह जो audio in होगी है यहां से होगी है अब यहां से दे आते हैं तब भी यह work करेगा यह जो wire मैं दिखाता हूं यह wire जो है यहां पर काम करेगा लेकिन बैटर यहीं होगा दोस्तों की आप यह जो left right का wire है अप परनेशो मीटर में ही लगाए है हाँ ठीक है यह हो गया तो best यह होगा दोस्तों की potential meter में ही wire को लगा है लेकिन अभी भी मैं इसका volume बढ़ाऊंगा घटाऊंगा फिर भी यह work करेगा देखिए इस प्रकार से यहां पर यह काम करता है ठीक है और यहां से आप अगर इसमें दोस्तों बास ट्रेवल का connection करना चाहते हैं तो आप इसमें कर सकते हैं अगर आपको बास ट्रेवल का connection करना है तो आप कमेंट कीजिए मैं दूसरा वीडियो बना के upload कर दूंगा ठीक है यहां से यह जो पैनल है मेरा कुछ इस प्रकार से हो यह ठीक है अगर दोस्तों चैनल सापके नहीं पकड़ रहा है तो आप इसको प्रेस कीजिए यहां पर देखिए यह जो है चैनल सर्च कर रहा है ठीक है यह चैनल एक चैनल ढूंड पाया ठीक है इस प्रकार से यह चैनल सर्च करता है इस प्रकार से आप इसको चैंज कर सकते हैं दोस्तों यहां पर आप जो है इसको मोड चैंज कर दें मोड चैंज कर सकते देखिए यह जो है ऑक्स मोड हो गया आप यहां से कोड लगा करके और आप जो है चीप से भी बजा सकते हैं ठीक है तो मैं चीप लगा कि आप लोगों को बजा के दिखाता हूं चीप जो है कुछ इस प्रकार से लगेगा है ना कि देखिए चीप लगी है चैनल लिए ठीक है तो आप यहां से भॉल्यूम जो है कुछ फॉट्टी लेवल का मिल जाता है आपको जोस्तों आसा करता हूं कि यह वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा और पसंद आया तो अभी के भी इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे इस चैनल में नहीं है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जर रहोंगे यह एंटी 1 लिखा हुआ है मतलब होता कि antene 1 ठीक है तो इनटीना यहां पे आप connect कर सकते हैं तो यहां पे अगर अगर कनेक्ट करेंगे दोस्तों यहां से एक या निकाल सकते हैं तो अगर वायर निकालेंगे आप जो चैनल के लिए पकड़ेगा our साही से पकड़ेंगा ठीक है तो इस परकार से यहां पर आप इसको connect कर सकते हैं और छैनल यहां पर बहुत सी कीलियर साम सुनाई देगी और इसका जो वायर आप निकालके फ्हेस्थ ओपर या फिर कहि भी आंटीने में कर सकते हैं ठीक है